आपको बता दें कि इस बार महाशिवरात्रि का पर्व 8 मार्च 2024 को मनाया जाएगा, जिसको लेकर भक्तों में काफी उत्साह देखने को मिल रहा है। इस महापर्व को लेकर बड़ी संख्या में कांवड़िए Gangaghat पर पहुंचकर आस्था की कावड़ उठा रहे हैं। कावड़ में गंगा जल लेने के लिए कांवड़ियों का लहरा Gangaghat पर आने का सिलसिला बीते कई दिनों से जारी है और अब तक कावड़ मेले में लगभग 2 लाख कांवड़ियों के द्वारा कावड़ ले जाने का अनुमान लगाया जा रहा है और श्रद्धालु भगवान भोलेनाथ की भक्ति में डूबकर हर हर महादेव और गंगा मैया के जयकारे भी लगा रहे हैं। चारों ओर शिव भक्ति की महिमा का गायन कांवड़ियों के द्वारा किया जा रहा है। भोले की भक्ति के गीत गुनगुनाते हुए कांवड़ियों की टोलियां निकल रही हैं। दिन और रात कांवड़िए कावड़ भर कर ले जा रहे हैं। साथ ही अभी तक मथुरा, आगरा, भरतपुर जैसे कई इलाके में कांवड़ियों की भीड़ अधिक रही। ज्यादातर कांवड़िए अपनी टोलियों के साथ वाहनों से Gangaghat तक पहुंच रहे हैं। Gangaghat पर चारों ओर वाहन ही वाहन दिखाई दे रहे हैं और बीते 48 घंटों से लगातार कांवड़ियों की टोलियों के निकलने का सिलसिला जारी है, जो आगामी 24 घंटे तक और जारी रहेगा। वहीं आपको बता दें कि महाशिवरात्रि के पर्व को लेकर भोले की भक्ति का ऐसा अद्भुत नजारा हर इलाके में बना हुआ है। साथ ही चारों ओर सिर्फ शिव भक्ति कांवड़िया ही नजर आ रहे हैं। DG MAHARAJA NEWS के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।